पिछले दिनों बड़ी चर्चा रही है सेडिशन लॉ की। हमारे देश में देशद्रोह का कोई कानून नहीं है, न तो देशद्रोह कहीं परिभाषित है।
नमस्कार, मैं अजय प्रकाश और आप देख रहे हैं जनज्वार। इस वक्त मैं जिस शख्सियत के साथ बैठा हूं उनका नाम Rakesh Kumar Gupta है और वह Allahabad High Court में वकील हैं। 31 अगस्त को आपने एक बड़ी खबर सुनी होगी जिसमें यह मसला था कि 18 पिछड़ी जातियों को अनुसूचित जाति में uttar pradesh सरकार शामिल करना चाहती थी, लेकिन उस पर कोर्ट ने रोक लगाया। ऐसे में यह जानना जरूरी है कि ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि अगर नहीं हुआ तो भी उसके पॉलिटिकल मायने हैं और अगर हो जाता तब भी उसके पॉलिटिकल मायने होते हैं। तो बजाय कि हम इस पर कुछ कहें, आइए उस वकील से ही बात करते हैं जिन्होंने इस मुकदमे को लड़ा है। राकेश जी, आपका स्वागत है जनज्वार में।
धन्यवाद।
सबसे पहला सवाल वही जो मैं आपसे अभी बोल रहा था कि आखिरकार कोर्ट ने क्या ऐसा देखा कि इसे निरस्त किया।
देखिए, ये बहुत ही सीधा सा मामला है और पता नहीं क्यों राजनीतिक लोग उसको जटिल बनाए रखना चाहते हैं। भारत के संविधान के अनुच्छेद 341 उप अनुच्छेद 2 में जो प्रेसिडेंशियल लिस्ट जारी होती है, जिसको कि शेड्यूल्ड कहते हैं, और इसी नाते उसमें जो जातियां आती हैं उनको scheduled caste कहते हैं, और एक लिस्ट जारी होती है जो अलग से ट्राइब्स के लिए, ये प्रेसिडेंशियल लिस्ट होती है, प्रेसिडेंशियल आर्डर के द्वारा जारी होती है। अब उस लिस्ट में जो आ गए हैं उसके बाद अगर किसी किस्म का कोई भी बदलाव करना है तो भारत के संविधान के अनुच्छेद 341(2 के अंतर्गत सिर्फ और सिर्फ भारत की संसद को यह अधिकार है कि उसमें किसी तरह का कोई बदलाव, कोई मॉडिफिकेशन, किसी तरह का एक्सप्लेनेशन कुछ भी करना होगा तो भारत की संसद ही करेगी। संसद मतलब कि लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति का जो अनुमोदन होता है, ठीक वैसे ही जैसे कि कोई एक सेंट्रल एक्ट पास होता है।
तो वकील साहब ये बताइएगा कि तो क्या यह राज्य सरकार गलत तरीके से इसको इंटरप्रेट कर रही थी कोर्ट में और गलत तरीके से इसको आगे बढ़ा रही थी?
राज्य सरकार न गलत, न सिर्फ गलत इंटरप्रिटेट कर रही थी, बल्कि राज्य सरकार शुरू से ही गलत कर रही थी और बल्कि राज्य सरकार अपने कृत्य में सीधे सीधे भारत के संविधान को चुनौती दे रही थी, जिसका कि उसको कोई अधिकार ही नहीं है। राज्य सरकार ने एक नोटिफिकेशन जारी किया और ये कहानी शुरू होती है 2005 से।
2005 यानी मुलायम सिंह की सरकार।
जी जी जी, मुलायम सिंह जी की सरकार थी। उस समय अक्टूबर में, प्रोबेबली 10 अक्टूबर 2005 था, एक नोटिफिकेशन जारी होता है, राज्यपाल से वो नोटिफिकेशन जारी करवाते हैं और उसमें उन्नीस सौ चौरानवे का जो uttar pradesh का रिजर्वेशन एक्ट है, जिसको कि पूरा नाम उसका है Uttar Pradesh public service reservation to S C S T and other backward classes act 1994, उसमें राज्यपाल ऐसा दावा करते हैं कि अनुच्छेद उसके सेक्शन 13 के तहत अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हुए हम शेड्यूल्ड में परिवर्तन कर रहे हैं और उसमें 17 पिछड़ी जातियों को वो शामिल करते हैं। ये 17 पिछड़ी जातियां थीं
जी।
कहार, कश्यप, केवट, मल्लाह, निषाद, कुम्हार, प्रजापति, दीवर, बिंद, भर, राजभर, धीमर, बाथम, तुरहा, गोड़िया, माझी और मछुआ। तो 2005 में ये नोटिफिकेशन आता है। अब उनको यह बात पता नहीं क्यों नहीं समझ में आती है कि जो प्रेसिडेंशियल लिस्ट जिसमें सिर्फ पार्लियामेंट कोई हस्तक्षेप कर सकता है, उसको किसी प्रदेश का राज्यपाल या राज्य सरकार या विधानसभा कोई भी कुछ नहीं कर सकता है। फिर भी सीधे सीधे संविधान विरुद्ध आचरण करते हुए उन्होंने इसको जारी किया, जिसको हम लोगों ने चैलेंज किया। वकील भी मैं था उस समय और पिटिशनर भी वही थे, गोरखपुर के डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ग्रंथालय एवं जन कल्याण समिति, उनकी ओर से पिटीशन फाइल किया गया, जनहित याचिका। और उस समय यह Allahabad High Court की डिवीज़न बेंच हेडेड बाई थी माननीय न्यायमूर्ति श्री आर के अग्रवाल और न्यायमूर्ति सरोज बाला की बेंच में, उन्होंने उसको स्टे किया और उसके बाद वो स्टे चलता रहा। सरकार का रुख उस पर बेपरवाही का रहा। बाद में अगली सरकार आती है, वह सरकार उसको विड्रा कर लेती है, मायावती सरकार थी शायद। जब वो विड्रा कर लेती है तो हमारी पिटीशन इन्फेक्चुअस हो जाती है। फिर 2016 में एक अखिलेश यादव जी की सरकार के आखिरी वक्त में, सरकार तो 12 में आई थी और 16 में बस चुनाव आचार संहिता 17 के लिए लागू होने वाली थी, उसके ऐन पहले
जब अखिलेश की सरकार आती जी, ये तो दिसंबर उसंबर की बात है।
21 दिसंबर और 22 दिसंबर, 21 दिसंबर को एक नोटिफिकेशन वो लेके आते हैं मझवार जाति के लिए, और 22 दिसंबर को ये मुलायम सिंह जी वाला जो नोटिफिकेशन था उसको as it is copy paste कर देते हैं जिन जातियों का भी हमने नाम लिया। तो 17 ये हो गए और एक वो 18 टोटल हो गए, और उसको वो ले आते हैं। फिर हम चैलेंज करते हैं उसको जनहित याचिका के जरिए, वही डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ग्रंथालय एवं जन कल्याण समिति जरिए अध्यक्ष मिस्टर हरिशरण गौतम और वकील उसमें मैं ही हूँ। उसको हम लोगों ने चैलेंज किया। उस समय जो तत्कालीन चीफ जस्टिस भोसले साहब थे उनकी कोर्ट में लगा, और वो बेंच थी माननीय न्यायमूर्ति, मुख्य न्यायमूर्ति भोसले साहब और न्यायमूर्ति यशवंत वर्मा साहब की। उसमें एडवोकेट जनरल uttar pradesh के जो उस समय थे उनको कॉल किया गया। उन्होंने अंडरटेकिंग दिया कि हम कोई भी सर्टिफिकेट इशू नहीं करेंगे इन दोनों नोटिफिकेशन के परसुएंस में। उस अंडरटेकिंग को नोट करते हुए उच्च न्यायालय ने उसको स्टे कर दिया, और स्टे ही नहीं किया बल्कि principal secretary social welfare Uttar Pradesh को यह आदेश दिया कि सारे अधिकारियों को यह सर्कुलेट करें कि कोई सर्टिफिकेट इशू न किया जाए। ये केस चलता रहा, हमारा स्टे भी बढ़ता रहा।
इस बीच में मुख्य न्यायमूर्ति महोदय ने यह महसूस किया मार्च 2019 में कि इस मामले को एडमिट करके डिटेल और फाइनल हियरिंग कर लिया जाए। तो उन्होंने केस को एडमिट कर लिया, यानी कि एक सुपीरियर पोजीशन में हमारा केस पहुंच गया। उस एडमिट करने का अर्थ योगी सरकार ने यह निकाला कि स्टे खारिज हो गया है। जैसे लग रहा था कि वो मौके की तलाश कर रहे थे। पुनः वो नोटिफिकेशन, यानी कि जो संविधान विरुद्ध था, उसको पुनः, और हाई कोर्ट का के आर्डर का आप चाहें तो इसको, इसकी कॉपी भी अभी ले लीजिएगा हमसे, और हाई कोर्ट के आर्डर को गलत कोट करते हुए उन्होंने फिर से उन जातियों को एससी में शामिल कर लिया बिना अधिकार के। इस तरीके से uttar pradesh सरकार का एक प्रिंसिपल सेक्रेटरी पार्लियामेंट की शक्तियों का अपहरण करके और पार्लियामेंट की शक्तियों का प्रयोग कर रहा था। फिर उस पर हमने याचिका दाखिल किया उसी संस्था के मिस्टर गोरख प्रसाद की ओर से, और वह न सिर्फ स्टे हुआ बल्कि उच्च न्यायालय ने उसको बहुत ही कठोर नोटिस किया। आ, वो बेंच हेडेड थी जस्टिस सुधीर अग्रवाल साहब के द्वारा, डिवीज़न बेंच थी, और उस बेंच ने न सिर्फ स्टे किया बल्कि उस प्रिंसिपल सेक्रेटरी का पर्सनल एफिडेविट मांगा जिसने यह नोटिफिकेशन जारी किया था, और उससे पूछा कि आखिर किस अधिकार के तहत तुमने यह जारी किया है।
ये इकतीस वाले फैसले में हुआ है जो, हाँ,
नहीं नहीं नहीं, ये ये जो है 2019 में हुआ था, जो योगी सरकार लेके आई थी। यानी कि हमको दो बार स्टे लेना पड़ा, एक 2016 वाला जो अखिलेश यादव वाला था और 2019 वाला जो योगी वाला था। ये कुछ ज़्यादा ही दुस्साहस का काम था। और उसके बाद वो केस चल रहा था। uttar pradesh सरकार की ओर से हमारी जनहित याचिका में आज तक कोई काउंटर डिटेल नहीं लगा था, नहीं लगा था, बिल्कुल नहीं लगा था।
आज तक नहीं।
और वो बार बार उनसे समय मांगा, वो समय मांग रहे थे। अप्रैल में चीफ जस्टिस ने उनको वन लास्ट अपॉर्चुनिटी दिया कि आप काउंटर फाइल करिए। फिर उसके बाद तीन बार केस लगा, वो बार बार टलवाने के लिए आते रहे। आखिरी टाइम में 27 जुलाई को uttar pradesh के advocate general, senior advocate mister Ajay Kumar Mishra आए, उन्होंने फिर से टाइम मांगा काउंटर फाइल करने के लिए, या ये कहा कि हम बहुत हायर लेवल पे उसको कंसीडर कर रहे हैं। कोर्ट ने उनको टाइम दे दिया, इकतीस अगस्त की डेट फिक्स किया था। इकतीस अगस्त को इकतीस अगस्त को चीफ जस्टिस कोर्ट में अजय कुमार मिश्रा साहब जो एडवोकेट जनरल हैं uttar pradesh के, उन्होंने आके यह बयान दिया कि हमने, हमारे पास इन दोनों नोटिफिकेशन को जो 2016 वाला और 2019 का, उसको बनाए रखने का कोई विधिक या संवैधानिक अधिकार नहीं है।
सोलह का था और उन्नीस मार्च
इस बयान के बाद माननीय उच्च न्यायालय ने हमारी पिटीशन को एडमिट कर, सॉरी, अलाउ कर दिया और सारे नोटिफिकेशन को रद्द कर दिया। इसके बाद मेरी ओर से बहस ये की गई कि भारत के संविधान में उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय को संविधान का संरक्षक माना गया है। तो ये लोग जो बार-बार अपने किसी पॉलिटिकल वेंडेटा के चलते या आईएएस अधिकारी अपने किन्हीं राजनीतिक प्रभुओं को खुश करने के लिए जो बार-बार और जानबूझकर संविधान की अवहेलना करते हैं, संविधान के प्रति क्राइम करते हैं, क्राइम अगेंस्ट कॉन्स्टिट्यूशन करते हैं, तो क्या उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय हेल्पलेस है या उनको दंडित करेगा? और मैंने न्यायालय को ये रिक्वेस्ट किया, एक सजेशन दिया कि न्यायालय को कुछ ऐसी मॉडलिटीज़ डेवलप करनी चाहिए जिससे ऐसे अपराधियों को दंडित किया जाए। और माननीय चीफ जस्टिस महोदय ने ये कहा है कि हम आपके इस आर्गूमेंट को जजमेंट के भीतर कंसीडर करेंगे।
ये तो विस्तार से पूरे आपने जो बीता और जो गुजरा वो बताया है। एक चीज़ इसमें आपने तीन चार जगहों पर जो कोट किया अलग अलग, एक सरकार 2005 में गड़बड़ करती है, दूसरी सरकार 2016 में, तीसरी सरकार 2019 में। इसमें मुलायम सिंह की सरकार, अखिलेश यादव की सरकार और योगी आदित्यनाथ की सरकार, इन सभी सरकारों में, और अंत में एडवोकेट जनरल अजय कुमार मिश्रा जो हैं वो कहते हैं कि हमारे पास इसके इसको साबित करने के लिए कुछ नहीं है। यह जो लापरवाही है, इस तरह की स्थितियां हैं, यह कैसे राज्य सरकारें कर लेती हैं अदालतों के सामने? मतलब इतना आसान कैसे है?
इसका कुछ मसला जो मुझे समझ में आता है कि अभी भी संविधान का संरक्षक होने के नाते मेरी जानकारी में संविधान का जो लोग जानबूझकर वायलेशन करते हैं उनको, हाँ बिल, बिल्कुल अपने किसी पॉलिटिकल वेंडेटा के चलते उनको दंडित करने का कोई उपाय सुप्रीम कोर्ट ने या हाई कोर्ट ने डेवलप नहीं किया है।
ये जानबूझकर ही वायलेशन है।
अभी इतना ही होता है कि एक पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव या एग्जीक्यूटिव का ऑफिसर जो पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव का को खुश करने के लिए कुछ भी उल्टा सीधा कर देता है, रोज संविधान की अवहेलना करता है और हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट उसको क्वैश कर देता है। ज़्यादा से ज़्यादा।
मतलब आप ये एडमिट करने वाला जो पहलू था कि जब कोर्ट एडमिट करता है तो सेक्रेटरी वहां लिखता है कि यह हमारी बात मान ली गई, इस तरह से पेश आता है ना।
मतलब वो वो जैसे लगता है कि अपने को संविधान से एबव एंड ओवर समझता है, जबकि यह स्पष्ट रूप से कहा गया है, एक बहुत बड़े विधि शास्त्री हुए, उनको सुप्रीम कोर्ट ने कोट किया कि popular support from ballot box does not validate an ultra vires action of state political representatives.
जी।
हाँ, political representatives are as much oath bound as the जजेस appointed by the President of India, यानी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेज जिस तरीके से संविधान को पालन करने के लिए वचनबद्ध हैं, ओथ, ओथ बाउंड शब्द का इस्तेमाल किया है, वैसे ही पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव्स भी हैं। और आगे वो कहते हैं कि either executive or legislative or judiciary, यानी कि न्यायपालिका, कार्यपालिका या विधायिका, each and every pillar of democracy derive their powers from the constitution. संविधान से ही उनको शक्तियाँ मिलती हैं। And they they have to follow the dictates of the constitution. संविधान के निर्देशों का पालन करने के लिए वे बाध्य हैं।
अच्छा वकील साहब, एक और जब पॉलिटिकल बात चली ही तो जैसे अखिलेश यादव, मुलायम सिंह की सरकार को क्या पॉलिटिकल फ़ायदा था या हो सकता था कि पिछड़ी जातियों को उठा के अनुसूचित जाति में शामिल करने वाले थे और उसी सिलसिले को योगी आदित्यनाथ ने भी जारी किया और आपने कहा और बेहतर ढंग से इंडोर्स किया उस गैर संवैधानिक प्रक्रिया को, क्या पॉलिटिकल फ़ायदा होने वाला था?
देखिए टाइमिंग देख लीजिए, दो बात के नोटिफिकेशन का अभी जो कैस हुआ है 2016 के दिसंबर में आता है, यानी अखिलेश, हाँ अखिलेश यादव जी की सरकार एक दो महीने की मेहमान थी, उसके एक हफ्ते बाद शायद वो आ जाना था या दस दिन बाद वो चुनाव आचार संहिता लागू हो जानी थी।
जी, वो चुनाव का वक्त होता है जनवरी में,
तो सीधा मामला था कि सत्रह के बाद हम कंटिन्यू कर सकें, एक, एक मुफ्त वोट इन, इन जातियों का मिल जाएगा। पिछड़ी जातियों की कोई गणना तो हमारे पास अवेलेबल नहीं है, लेकिन अगर हम सामाजिक न्याय समिति की सिफारिशों को देखें मोटे तौर पे, तो इन जातियों की संख्या पंद्रह से बीस परसेंट बैठती है। तो पंद्रह से बीस परसेंट एक मुश्त अगर वोट किसी को मिल जाता है एक नोटिफिकेशन जारी करके, तो उसको क्या बुरा लगेगा भाई। डेफिनेटली एक इल मोटिव था, एक बदनीयती थी, एक बेईमानी थी, जिसके तहत और, और यह एक दुस्साहस है कि जैसे हमारे राजनीतिक प्रतिनिधियों को ये लगता है कि हम अगर पॉपुलर सपोर्ट है हमको जनता का तो हम कुछ भी करें हमारा कुछ होने वाला नहीं है। और यही काम दूसरे की टाइमिंग देख लीजिए, दूसरा जो है 2019 में आता है, 2019 में लोकसभा चुनाव
ठीक है।
ये योगी सरकार लेके आते हैं, तो ये टाइमिंग देख लीजिए,
ये पूरा जो निषाद समाज है, जिसे आपने नाम लिया, कुम्हार है, धीवर है, बींद है, ये राजभर है, ये सब मतलब इनको कुल ले दे के ये था कि एक मोटा वोट बैंक हासिल कर ले।
बिल्कुल एक मुफ्त वोट बैंक मिल जाएगा। और इस वोट बैंक को कंसोलिडेट करने के लिए इनके जो नेता हैं वो भी तत्पर हैं। इसी एक केस का में इस हाई कोर्ट के आर्डर का विरोध करते हुए दो पार्टियां, एक पार्टी तो क्लियर कट पैदा हो गई निषाद पार्टी, हाँ हाँ वो तो इसी से पैदा ही हुई पार्टी है, इसी केस से पैदा हुई पार्टी है।
अच्छा, ये संजय निषाद वाले।
तो ये जाहिर सी बात है कि सीधे सीधे उनको वो एक पॉलिटिकल लेवल, लेकिन उनको ये नहीं समझ में आता है कि ये संविधान के ऊपर डाका है, इन डकैतों का क्या करना चाहिए। ये हमें, हमें अभी ये चीज़ डेवलप होनी है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री के भीतर कि हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट कोई मॉडलिटी निकालें, कोई उपाय निकालें कि ये जो संविधान के अपराधी हैं उनको दंडित कैसे किया जाए। एक और बात महत्वपूर्ण है कि पिछले दिनों बड़ी चर्चा रही है सेडिशन लॉ की। हमारे देश में देशद्रोह का कोई कानून नहीं है, न तो देशद्रोह कहीं परिभाषित है। मेरी समझ में वे लोग जो संविधान की जानबूझकर अवहेलना करते हैं उनको देशद्रोही घोषित किया जाना चाहिए और उनके लिए देशद्रोह का कानून लाकर उनको वह अधिकतम सज़ा दी जानी चाहिए जो कि इंडियन पिनल कोड परमिट करता है।
धन्यवाद आपका बातचीत के लिए। हमारे साथ बातचीत कर रहे थे राकेश गुप्त और उन्होंने विस्तार से बताया कि कैसे 18 पिछड़ी जातियों को जो अनुसूचित जाति में शामिल करने की एक कोशिश uttar pradesh की योगी सरकार कर रही थी, उस पर कोर्ट ने रोक लगा दी है अंतिम रूप से।
अंतिम रूप से।
ऐसे में बहुत साफ है कि कई कड़े शब्दों का इस्तेमाल किया राकेश गुप्ता ने और मांग की कि देशद्रोह का कानून उन लोगों पर लागू किया जाना चाहिए, उन पर लगाया जाना चाहिए जो संविधान की मजम्मत कर रहे हैं, जो संविधान का मखौल उड़ा रहे हैं और गैर संवैधानिक प्रक्रिया में चुनी हुई सरकारों को ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे में यह फैसला बड़ा है और प्रतिनिधि भी है और यह उदाहरण भी है कि लोकप्रियता के चक्कर में, वोट बैंक के चक्कर में कैसे संविधान को और कानून को सरकारें ताक पर रखती हैं, जिसमें मुलायम सिंह से लेकर और योगी आदित्यनाथ की सरकार पूरे तौर पर बराबरी के साथ शामिल है। जनज्वार जनता की।